Hello everyone, very very good evening. और जैसा कि आपको पता है कि सेवन पीएम पर मैं आपको लाइव मिलता हूं, तो बिल्कुल मेरे साथ जुड़ना मत भूलिए। आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम फोरम में आप reasoning के हम लोग यहां पर कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं और कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं, तो बिल्कुल मेरे साथ बिल्कुल जुड़ना मत भूलिए। सेवन पीएम पर एवरी इवनिंग आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम फोरम में। तो अभी अब तक हम लोगों ने totals alphabetical problems, alphabetical problems के बाद हम लोगों ने, अगर हम लोग बात करें कि अल्फाबेट प्रॉब्लम्स के बाद हम लोग वर्ड फॉर्मेशन शुरू किए थे और वर्ड फॉर्मेशन में हम लोगों ने तीन टाइप के क्वेश्चन पढ़े थे। जैसा कि मैंने बताया कि वर्ड फॉर्मेशन में टोटल बात की जाए तो टेन टाइप के क्वेश्चन आते हैं जो एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, खासतौर से SSC CGL और चाहे वो MTS दोनों के एग्जाम्स के लिए। तो आज हम लोग डिस्कस करना शुरू करेंगे टाइप फोर को और देखते हैं कि टाइप फोर में कैसे क्वेश्चन हमारे पास एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं। तो चलिए, बहुत बढ़िया। तो देखिए टाइप फोर, सबसे पहला टाइप की बात की जाए तो आपने देखा कि टाइप फोर हमारे पास आ गया है और जिसमें बोल, बोला जा रहा है इंटरचेंजिंग। कौन सा ऑर्डर बोला जा रहा है सर? इंटरचेंजिंग बोला जा रहा है। तो ध्यान रखना है कि हमारे पास इंटरचेंजिंग की बात की गई है। अब यहां पर अगर आप ध्यान से देखें तो इंटरचेंज की बात की गई है। तो अब यहां पर कह रहा है if the numbers one seven six four nine two four five three zero first digit is replaced by six digit, similarly second digit replace by seven digits. तो यहां पर वन बाय वन सारी डिजिट्स को रिप्लेस करने की बात करी गई है। अब जब भी हमारे पास रिप्लेस करने की बात करता है तो हम लोग क्या करते हैं, वन को, अब अगर हम ध्यान से समझें तो वन को हम टू से रिप्लेस करेंगे, सेवन को फोर से, सिक्स को फाइव से, फोर को थ्री से और नाइन को जीरो से रिप्लेस कर सकते हैं। दूसरा तरीका है, अगर मैं आपको बता दूं यहां पर हम लोगों को क्या देखना है, तो कभी भी हमारे पास रिप्लेसमेंट करने की बात की जाएगी, किसकी बात की जाएगी, रिप्लेसमेंट की। तो रिप्लेसमेंट में हमारे पास जब भी हम कभी भी किसी से किसी भी कोई भी चीज को रिप्लेस करते हैं तो हमेशा हमारे पास वो चीजें कैसी होनी चाहिए, इवन होनी चाहिए। लाइक that अगर आपके पास सौ रुपए हैं और मेरे पास दो सौ रुपए हैं, क्या हम लोग चेंज करेंगे? कभी भी चेंज नहीं करेंगे। हम लोग कब चेंज करेंगे? जब आपके पास सौ रुपए हैं, आपके पास दो सौ का नोट है और मेरे पास सौ सौ के दो नोट हैं, तो हम लोग आपस में चेंज कर लेंगे। तो ये वैसे ही हमें यहाँ पर समझना है कि चीजें कैसी होनी चाहिए, इवन। लाइक that आपके पास आठ डिजिट्स हो सकती हैं, दस डिजिट्स हो सकती हैं और बारह डिजिट्स हो सकती हैं। तो अगर हमारे पास आठ डिजिट्स हैं तो वन को फाइव से, टू को सेवन से, थ्री को एट से और फोर को नाइन से, आ, गड़बड़ देखो लिख दिया, वन को किससे बोलेगा, फाइव से, टू को सिक्स से, थ्री को सेवन से और फोर को एट से रिप्लेस करने की बात करेगा। अगर हमारे पास दस डिजिट्स हैं तो फाइव को सिक्स से, टू को सेवन से, थ्री को एट से, फोर को नाइन से और फाइव को टेन से रिप्लेस करने की बात करेगा। अगर हमारे पास ट्वेल्व डिजिट्स है तो वन को सेवन से, टू को एट से, थ्री को नाइन से, फोर को टेन से, फाइव को इलेवन से और सिक्स को ट्वेल्व से रिप्लेस करने की बात करेगा। और कभी भी हमारे पास रिप्लेसमेंट ऑर्डर के क्वेश्चन आएंगे तो आपको कुछ नहीं करना, बस केवल इसे दो बराबर भागों में बांट लेना है। कितने बराबर भागों में बांट लेना है, दो। और आपको लेफ्ट वाला हिस्सा राइट में लिख देंगे तो लाइक that five six seven और एट और वन टू थ्री फोर। आप देखेंगे कि सारे के सारे हमारे पास क्या हो गए हैं सर, चेंज हो गए हैं, सारे के सारे डिजिट्स यहाँ पर चेंज हो गए। सेम चीज यहाँ पर भी करना है, सिक्स सेवन एट नाइन और टेन, तो वन टू थ्री फोर और फाइव, तो सारे के सारे यहाँ भी क्या हो गए हैं सर, चेंज हो गए। वैसे ही अगर अब हम बात करें तो सेवन एट नाइन टेन अलेवन और ट्वेल्व, और यहाँ पर one two three four five और सिक्स, सारे के सारे यहाँ पर भी हमारे पास क्या हो गए सर, चेंज हो गए हैं। तो अगर आप ध्यान से समझिए कि यहाँ पर जब भी लेटर्स की बात की जाएगी तो आपस में ये क्या हुए हैं सर, चेंजमेंट हुए हैं। तो वैसे ही सेम हमें क्वेश्चंस की ओर भी बढ़ना है और क्वेश्चंस में भी हमको करना है। तो कैसे होगा हम समझते हैं। तो अभी अगर हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या लिखा हुआ था, तो नंबर था हमारे पास one seven six one seven six four nine two four nine two और four nine two four five three zero. तो आपने देखा कि इसे हमने दो बराबर भागों में बांट लिया। अब लेफ्ट वाला हिस्सा राइट में लिख लेंगे, राइट वाला हिस्सा क्या लिख लेंगे, लेफ्ट में। तो आपने देखा कि टू फोर फाइव थ्री जीरो, तो वन सेवन सिक्स फोर नाइन। आपने देखा कि सारे के सारे हमारे पास क्या हो गए सर, चेंज हो गए। अब आपसे क्या पूछ रहा है, then after rearrangement which digit six from the right end. Right end से हमको कितना चाहिए सर, सिक्स चाहिए। तो वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। तो यहां पर जो आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन सी, यानी कि जीरो बिल्कुल सही आंसर है। तो यहां पर ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। तो कभी भी अगर हमारे पास चेंजमेंट करने की बात करता है तो हमको कुछ नहीं करना है, दो बराबर भागों में बांट लेना है और दो बराबर भागों में बांटने के बाद उसको लेफ्ट वाले हिस्से को राइट में लिख लेना है और राइट वाले हिस्से को कहाँ लिख लेना है, लेफ्ट में लिख लेना है। और आप देखेंगे कि आसानी से हमने सारा का सारा कुछ क्या कर लिया, चेंज हो गया। तो सेम क्वेश्चन 18 के बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और 19 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। तो बच्चों जल्दी से बताइए कि 19 नंबर का क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सेम चीज है, जल्दी से मुझे चैट बॉक्स में बताएंगे जितने लोग भी हैं।
Good evening, good evening. चलिए बहुत बढ़िया। अब आपने देखा कि टाइप फोर में इंटरचेंजिंग ऑर्डर्स है। If in the number five four eight nine three one six two eight four one two first digit is replace by seven digits, यानी कि टोटल ट्वेल्व है। तो अगर हम यहां पर क्वेश्चन को करेंगे तो कैसा होगा, five four eight nine three eight nine three one six two four eight one six two eight four one two four one two. आपने देखा, तो आपने इसको हमने देखा कि दो बराबर भागों में बांट लिया, यानी कि लेफ्ट हिस्से में सिक्स है और राइट हिस्से में भी क्या है, सिक्स है। तो यहां पर क्या होगा, six two eight four one two और फिर five four eight nine three one. आपने देखा कि सारा चेंज कर लिया। अब आपसे क्या पूछा है, that after rearrangement which of the following is the fourth to the right of twelfth from the right end. तो राइट एंड से कितना था ट्वेल्व, के राइट कितना था फोर, तो राइट राइट को क्या करेंगे माइनस, तो कितना हो गया एट। अब हमको देखिए राइट से एट कम करना है तो सिक्स हो गया, सेवन और एट, यानी कि नो डाउट आंसर क्या होगा वन। तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ऑप्शन ए यानी कि यहाँ पर जो आंसर होगा वो वन होगा और जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहाँ तक सबको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी आपकी स्क्रीन पर ये रहा और जल्दी से बताएंगे, ये भी इंटरचेंजिंग ऑर्डर्स का है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात की गई है, तो जल्दी से बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। लिखा टाइप फोर इंटरचेंजिंग, यदि शब्द ट्रांसलेशंस में एक अक्षर छठवें अक्षर से बदल दिया जाए, इसी तरीके से दूसरे अक्षर को सातवें से बदल दिया जाए, तो पुनर्गठन के बाद कौन सा अक्षर दाएं छोर से सातवां होगा। तो ट्रांसलेशंस की बात की जाए तो देखिए T T R A N S L A S L A T O N. तो ट्रांसलेशंस, तो अभी इसको हमने दो बराबर भागों में बांटा तो कुछ इस तरीके से हो गया। अब यहां पर हो गया L A T O N और यहां पर हो गया T R A N S. उम्मीद है कि ये आपको समझ में आया होगा कि इसे हमने दो बराबर भागों में बांटा और एक लेफ्ट पार्ट में लिख दिया और एक कहां लिख दिया, राइट पार्ट्स में लिख दिया। तो अब आपसे पूछ क्या रहा है, तो पूछ रहा है भाई तो पुनर्गठन के बाद दाएं छोर से सातवां चाहिए हमको। तो आपने देखा पांच तो ये हो गया, छह और सात, तो नो डाउट आंसर क्या होगा, ओ होगा। अगर ओ होगा तो नो डाउट ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहां पर जो ट्रांसलेशन शब्द है उसका आंसर क्या होगा, ओ होगा, और जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहां तक बच्चों बहुत अच्छे से आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। तो चलिए आइए इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो बहुत बढ़िया, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है। अब लिखा है if the first four letter of the words are written in a reverse order forward by next four written in reverse order and so on, तो which letter is ninth to the new order. तो आपने देखा कि यहाँ पर नाइन पूछ रहा है न्यू ऑर्डर में, तो नए ऑर्डर्स में अगर कभी भी नाइन पूछता है और कभी भी किसी भी क्वेश्चंस में अगर लेफ्ट राइट नहीं दिया है कि एक्चुअल में आपको लेफ्ट से काउंट करना है कि राइट से काउंट करना है, तो हमेशा ये अंडरस्टूड है कि जब कहीं से ना दिया हो तो हमेशा उसे हमें लेफ्ट से ही काउंट करना है। कहाँ से काउंट करना है सर, लेफ्ट से ही काउंट करना है, क्योंकि हम लोगों की जो लिखने का तरीका है वो लेफ्ट टू राइट है, चाहे वो इंग्लिश लैंग्वेज हो चाहे वो हिंदी लैंग्वेज हो, हम लोग लेफ्ट टू राइट लिखते हैं। तो हमेशा अगर वो न्यू वर्ड्स में काउंट करने की बात कर रहा है तो लेफ्ट से ही हमेशा हमें क्या करना है, काउंट करना है। इस बात को हमेशा हमारे दिमाग में फोकस रखना है। तो अगर अब हम बात करें तो यहां पर अगर हम बात करेंगे तो हमारे पास है वर्ड्स है I N T O, तो चार चेंज होंगे, फिर N S I N S I S, फिर चार चेंज होंगे, फिर T E N T T E N T. तो अगर आपने देखा कि लेफ्ट से हमें ये आठ तो काउंट करने ही है, क्योंकि हमको इसको रिवर्स करें या सीधे सीधे काउंट करें डजेंट मैटर, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर हम इसे काउंट रिवर्स करेंगे तो टी एन ई टी होगा और हमको नौवां लेटर चाहिए तो नो डाउट आंसर टी होगा, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहां पर जो आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा और जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहां तक सबको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो आपने देखा कि टाइप फोर अच्छे से आप लोगों को क्लियर हो गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट टाइप की ओर देखते हैं कि नेक्स्ट टाइप अब हमारे पास क्या होने वाला है। तो नेक्स्ट टाइप की अगर हम लोग बात करेंगे तो और देखेंगे कि क्या होने वाला है। तो बहुत बढ़िया, यहां पर आंसर क्या होगा सर, टी होगा। तो चलिए नेक्स्ट टाइप, तो टाइप फाइव की ओर बढ़ते हैं और टाइप फाइव में आप देख रहे हैं रिप्लेसमेंट ऑर्डर, यानी कि यहाँ पर चीजें क्या की जा रही हैं, रिप्लेस की जा रही हैं। और जब भी चीजें रिप्लेस की जाती हैं तो हमें यहाँ पर कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है इस बात को समझना है कि रिप्लेस करने के लिए अगर हम कभी भी क्वेश्चंस को कह रहा है तो दो तरीके हैं। अगर हमारे पास पहले से ही नंबर सिमिलर हैं, मान लीजिए एक क्लास में दस बच्चे हैं और दस के पास सबके पास अलग अलग नंबर्स की टॉफियां हैं, किसी के पास एक टॉफी है, किसी के पास दो टॉफी है, तीन टॉफी है, चार टॉफी है या पांच टॉफी है, और अगर मैं सभी लोगों से एक एक टॉफी ले लूंगा तो निश्चित रूप से उनकी सभी की टॉफी, किसी की भी टॉफी सिमिलर नहीं होगी। लेकिन अगर मैं सबको सेम सेम एक एक टॉफी दे दूंगा तो भी किसी की टॉफी सिमिलर नहीं होगी। वैसे ही आपको समझना है कि कभी भी अगर हमारे पास कोई नंबर पहले से रिपीट हुआ है तो तो वो बाद में रिपीट होगा, लेकिन अगर कोई नंबर पहले से रिपीट नहीं हुआ है तो वह बाद में रिपीट नहीं होगा। अब आप देखिए हमारे पास लिखा है if one is subtract from each odd digits. अब अगर हमको ध्यान से समझेंगे तो ऑड नंबर में हमारे पास क्या कह रहा है, वन सब्ट्रैक्ट करने की बात कर रहा है। Odd digits in the numbers and one is added to each even number. तो इवन नंबर में हमारे पास क्या करने की बात कर रहा है, वन ऐड करने की बात कर रहा है। तो वन आपने देखा कि ऑड में माइनस वन कर रहा है जबकि इवन में प्लस वन कर रहा है। Then which of the following digit is repeated in so digits of ten. तो अगर आप ध्यान से समझें तो एट सेवन फाइव सिक्स और फोर थ्री टू, आपने देखा क्या इस डिजिट्स में कोई भी डिजिट्स दोबारा रिपीट हो रही है? तो अगर जब पहले रिपीट नहीं हो रही और आप देख रहे हैं कि सेम चीज माइनस हो रही है और सेम चीज क्या हो रही है, प्लस हो रही है। अगर सेम चीज माइनस हो रही है और सेम चीज प्लस हो रही तो निश्चित रूप से अगर पहले से रिपीट हो रहा है तब तो लेटर रिपीट होगा, वरना रिपीट नहीं होगा। तो यहां पर eight seven five six four three two कोई भी नंबर रिपीट नहीं हो रहा, नो डाउट आंसर क्या हो जाएगा सर, नन हो जाएगा। लेकिन फिर भी आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। यहां पर आंसर क्या हो जाएगा सर, नन हो जाएगा, लेकिन फिर भी आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। इवन में क्या कर रहा, प्लस वन, आपने देखा इवन में प्लस वन कर दिया, माइनस वन कर दिया हमने, तो आठ और एक कितना हो गया, नौ, सात में से एक चला गया छह, पांच में से एक चला गया चार, छह में से एक जुड़ गया सात, चार में से एक जुड़ गया पांच, तीन में से एक चला गया दो, दो में से एक जुड़ गया तो तीन। अब देखिए nine six four seven five two three क्या रिपीट हो रहा है, नहीं हो रहा है। तो बिल्कुल याद रखना है कि अगर पहले से किसी में कोई अंक डिजिट रिपीट हो रही है, यानी कि किसी की टॉफियां पहले से रिपीट हो रही हैं, तब तो हम कोई सिमिलर चीज देंगे तो रिपीट होगी, या सिमिलर चीज लेंगे तो रिपीट होगी, वरना वो रिपीट नहीं होगी। इस बात का हमें खास ख्याल रखना है। उम्मीद है कि यहां तक बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है। अब लिखा है 23 नंबर का क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, जल्दी से बताएंगे इसका आंसर क्या होगा।
चलिए 23 नंबर में देखते हैं, टाइप 5 रिप्लेसमेंट ऑर्डर था, वही था, तो सेम चीज है। अभी आप देखिए if one is subtract from odd digits, one subtract कर रहा है किसमें, ऑड नंबर में वन सब्ट्रैक्ट कर रहा, जबकि इवन नंबर में क्या कर रहा, प्लस वन कर रहा। अब आपसे हमसे क्या पूछ रहा है, कौन सा पूछ रहा, five four eight three one five nine two four five seven three. उम्मीद है कि यहां तक बहुत अच्छे से आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। अगर आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है तो आपको अब मुझे बताने की जरूरत नहीं है। तो अभी अगर अब हम देखिए पूछ क्या रहा है, पूछ रहा है कि and one is added to each even digits, then which of the following is the third to the right of eight from the left end. तो लेफ्ट एंड से कितना था एट, के राइट कितना था बेटा थर्ड। तो लेफ्ट और राइट को मैंने आप लोगों को बहुत बार सिखाया है कि जब भी ऑड होगा तो वो क्या होगा सर, प्लस होगा, और प्लस होगा तो कितना हो गया बेटा आठ और तीन ग्यारह, और हमें कहां से काउंट करना है, लेफ्ट से। तो लेफ्ट से हमको ग्यारह चाहिए, तो अगर हमको लेफ्ट से ग्यारह चाहिए तो हमको सभी बदलने की जरूरत ही नहीं है। तीन तीन छह तीन नौ दस और ग्यारह, तो सेवन नंबर में से अगर हमने माइनस वन कर दिया तो नो डाउट सिक्स, यानी कि ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। यहां पर सिक्स यानी कि ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है कि यहां तक बहुत अच्छे से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब अगर ये वाला क्लियर हो गया तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 आपकी स्क्रीन पर ये रहा, जल्दी से बताएंगे कि क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर क्या होगा। If the blue elephant if B interchange each vowels to the next, तो देखिए यहां पर कह रहा है कि वॉवल्स को हमको नेक्स्ट कर देना है, जबकि क्या कह रहा है next alphabets and each consonants are change to the previous alphabets. तो कंसोनेंट्स को क्या कर देना है, माइनस वन कर देना है। How many of the following letter is repeated to so obtained, यानी कि कितने ऐसे हैं जो रिपीट होंगे। तो अगर आप ध्यान से समझे तो blue elephant B L U E E L E P H A N T. तो देखिए यहां पर अब मैं कलर चेंज करके आपको दिखाऊं तो सबसे पहले आपने देखा कि ई रिपीट हो रहा है। क्या रिपीट हो रहा है सर, ई। तो एक लेटर तो ई हो गया। फिर दूसरा अगर आप ध्यान से देखें तो एल रिपीट हो रहा है, दूसरा अगर आप ध्यान से देखें तो एल रिपीट हो रहा है, तो दूसरा एल हो गया। फिर बी यू और फिर P H A N T, और कोई रिपीट नहीं हो रहा। तो एक हमारे पास ई रिपीट हो रहा और एक हमारे पास एल रिपीट हो रहा, तो नो डाउट ऑप्शन टू बिल्कुल सही है। यानी कि यहां पर कितने लेटर रिपीट हो रहे हैं, दो लेटर। पहला कौन सा है सर, ई, और दूसरा कौन सा है सर, एल। तो यहां पर जो आंसर होगा वो ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। यहां पर ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है कि यहां तक बहुत अच्छे से आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। तो अगर आपको ये बहुत अच्छे से क्लियर हुआ है तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
25 नंबर का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है और आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। 25 नंबर, तो देखिए मैग्निफिकेशन का है, if we interchange each vowels to the next of its alphabets, each vowels की बात की गई है तो वॉवेल्स को नेक्स्ट यानी कि प्लस वन कर दिया गया। और फिर कह रहा है alphabet and each consonant are change to the previous alphabets, तो कंसोनेंट्स को किसमें चेंज किया गया, प्रीवियस अल्फाबेट्स में। Then which of the fifth from the left end, तो लेफ्ट एंड से फिफ्थ चाहिए, तो अब हम इसमें कुछ भी नहीं चेंज करना है। आप देखिए कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, आई हमारे पास वॉवेल है और वॉवेल में हमारे पास प्लस वन करेंगे तो आई में अगर हमने प्लस वन कर दिया तो नो डाउट जो लेटर आएगा वो क्या आएगा, जे फॉर जग, यानी कि ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पर 25 नंबर का जो क्वेश्चन का आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी और जो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो ध्यान रखेंगे यहाँ पर होगा ऑप्शन बी जो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। उम्मीद है कि यहाँ तक बहुत अच्छे से आप लोगों को क्लियर हुआ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए, तो टाइप फाइव कंप्लीट हुआ। अब हम लोग टाइप फाइव के बाद नेक्स्ट उस पर चलते हैं। अब देखिए हमारे पास टाइप सिक्स आ गया। कौन सा टाइप आ गया सर? सिक्स टाइप आ गया। अब सिक्स टाइप में हमारे पास क्या किया गया है हमको समझना है। अब देखिए सिक्स टाइप आ गया, लिखा है if each of the twelve digits on the watch is replaced by English vowel A E I O U in sequence one by A B B one by A two by E और three by I and so on, आगे भी इसी तरीके से रिप्लेस करना है। तो आपको बताना है इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। बहुत बढ़िया, चलिए अब आगे अगर अब हम लोग बात करें तो हमारे पास यहाँ पर क्या दे रहा है और कैसे हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। तो देखिए टाइप सिक्स आ चुका है आपकी स्क्रीन पर और टाइप सिक्स में आपको समझना है कि कैसे होगा। If each of the twelve digits on a watch is replace by English vowels, तो सबसे पहले अगर हमसे बात की गई है तो हमने यहाँ पर एक वॉच क्रिएट कर ली।
और ये नंबर हो गया बारह, ये हो गया थ्री, ये हो गया सर सिक्स और ये हो गया नाइन, ये हो गया वन, ये हो गया टू, ये हो गया फोर, ये हो गया फाइव, ये हो गया सेवन, ये हो गया एट, ये हो गया टेन और ये हो गया इलेवन। अब इनको किससे रिप्लेस किया गया है? वॉबल से। तो वॉबल से रिप्लेस किया गया है तो ए को, तो ये हो गया ए, ये हो गया ई, ये हो गया आई, ये हो गया ओ, ये हो गया यू। फिर आगे फिर आप देखेंगे तो ए ई आई ओ यू, फिर ए और फिर ई। तो आपने देखिए अब आपसे कह रहा है कि पूछ रहा है the hour hand will be the between pair of the vowels 8:30। तो 8:30 की अगर अब हम बात करें तो 8:30 में मिनट की सुई तो 6 में होगी, लेकिन जो घंटे की सुई होगी वो किस पे होगी सर? 8 और 9 के बीच में होगी, यानी कि वॉबल आई और ओ के बीच में होगी। तो आई और ओ के बीच में होगी तो नो डाउट ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आई और ओ के बीच में होगी तो नो डाउट ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहाँ तक अच्छे से सबको क्लियर हो गया होगा। विकास भाई वीडियो नेट का इशू था इसलिए आपको लग रहा होगा कि वीडियो चल नहीं रही, तो उम्मीद है कि यहाँ पर अब आपको क्लियर आ रहा होगा साउंड। तो सभी लोगों को क्लियर साउंड आ रहा है, बोलो हाँ या ना। तो अगर आ रहा है तो बताते जाएंगे यस या नो। बिल्कुल बिल्कुल सबको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए वीडियो थोड़ा सा था तो अभी हम लोग टाइप सिक्स की ओर बढ़ रहे थे और टाइप सिक्स में ही हम लोगों ने डिस्कस करना शुरू किया था कि टाइप सिक्स में हमारे पास जो क्वेश्चन थे वो आपकी आंखों के सामने आ चुके हैं। तो टाइप सिक्स को हम लोग डिस्कस करेंगे और देखते हैं कि टाइप सिक्स में हमारे पास कैसा क्वेश्चन होगा। तो बिल्कुल चलिए आपके सामने है और आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। तो बहुत बढ़िया, चलिए तो अभी यह देखिए क्या लिखा, if if each of the 12 digits on a watch is a replace by English 1 by A, 2 by E और 3 by I and so on, यही चीज था। तो अगर हमको यहाँ पर बात करें तो सबसे पहले हम लोगों ने एक क्लॉक बना ली और आपने देखा कि एक क्लॉक बनाई और क्लॉक की बात कर रहा है वॉच की, तो यहाँ पर बार ट्वेल्व थ्री सिक्स नाइन, फिर one two four five seven eight ten और अलेवन। तो अब इनको वॉबल से रिप्लेस कर रहा है तो one by A B by, sorry B कह रहा हूं, तो B A E I O U, फिर ए ई आई ओ यू, फिर ए और ई, तो सारे हो गए। अब देखिए टाइम कितना कह रहा था आपके पास, 8:30। तो 8:30 की बात की जाए तो यहाँ पर मिनट की सुई तो 6 में होगी, लेकिन 8:30 में जो घंटे की सुई होगी वो 8 और 9 के बीच में होगी। 8 और 9 तो हावर हैंड ही पूछ रहा था आपसे, will be between vowels, तो हावर हैंड होगा वो किस वॉवेल्स के बीच में होगा, हमको ये बात ध्यान रखनी होगी। तो वो किसके बीच में होगा, आई और ओ के बीच में होगा, यानी कि आई और ओ। तो ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहाँ तक सबको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर अच्छे से सबको क्लियर हो गया तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए, in the above alphabet series if each third letter starting from the C, और आपको बताना है कि if each in the above alphabet series if each third letter starting from C is represent by the dates of week starting from Sunday. तो अभी हमारे पास यहाँ पर कह रहा है कि जो लेटर्स हैं, जो लेटर्स हैं तो याद रखेंगे कि कैसे हो रहा है। तो आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर हमारे पास बोल रहा है कि जो संडे है, संडे से स्टार्ट करना है। तो सबसे पहला दिन हो गया सर संडे, फिर हो गया मंडे, फिर हो गया ट्यूसडे, फिर हो गया वेडनेसडे, फिर हो गया थर्सडे, फिर हो गया फ्राइडे, फिर हो गया सैटरडे। 7 दिन हो गए अलग अलग। अब 7 डेज हो गए हैं यहाँ पर। अब 7 डेज में कह रहा है कि from C represent by every third letter starting from C. तो थर्ड लेटर से करना है तो पहला थर्ड लेटर कौन सा होगा, सी, दूसरा 3 के बाद 6 यानी कि एफ, फिर 9, 9 के बाद फिर 12, फिर 15, फिर 18 और फिर 21, यही होगा थर्ड लेटर से। तो पूछ रहा है that what the position of Thursday from the right end. तो अगर हम लेफ्ट से थर्सडे की पोजीशन देखेंगे तो 15 नंबर का लेटर ओ है, जबकि अभी हम इसी ओ की पोजीशन राइट से देखेंगे तो कितना होगा सर, 12। तो नो डाउट ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो यहाँ पर टाइप 6 में उम्मीद है कि बहुत अच्छे से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। तो क्लियर हो गया सर, वीडियो नहीं चल रहा है, क्लियर हो गया, बिल्कुल सर क्लियर हो गया। तो चलिए देखते हैं, अब हमारे पास टाइप 6 बिल्कुल कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं और टाइप नेक्स्ट की ओर देखते हैं।
अब टाइप सेवन आ गया। देखिए बहुत क्वेश्चन मैंने इसके कराए और आप लोगों ने देखे कि यहाँ पर जब हम सीएचएसएल के प्रैक्टिस सेट करा रहे थे तो सीएचएसएल के प्रैक्टिस सेट में इस तरीके के टाइप के क्वेश्चन बहुत देखने को मिल रहे थे और ये जो देखने को मिल रहे थे इसी का नतीजा है कि हमको इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। और इस तरीके के क्वेश्चन हमको कैसे देखने को मिल रहे थे और कैसे आ रहे थे, इन सभी चीजों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे आज। बहुत बढ़िया। तो देखिए क्या लिखा है, दिए गए शब्दों का के वर्णों का प्रयोग करके निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता है। यानी कि बोल रहा है from the given alternative words select the words which can not be formed, can not be formed using the given words. तो यानी कि कह रहा है कि दिए गए शब्दों का वर्णों का प्रयोग करके निम्नलिखित में से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता है। अब नहीं बनाया जा सकता के लिए आपको याद रखना है कि एक बहुत बेसिक सा गणित है कि कभी भी किसी के लिए बोला जाए नहीं बनाया जा सकता है तो नहीं शब्द का मतलब होता है नहीं काटा जा सकता। अब आपको देखिए नहीं बनाया जा सकता मतलब नहीं काटा जा सकता। अब नहीं काटा जा सकता का मतलब यहाँ पर क्या है, तो समझिए कि यहाँ पर हमको वर्ड्स काटने हैं। अब देखिए मैं हल्का कलर ले लेता हूं ताकि आपको आसानी से पता चले। तो देखिए मैं अब देखिए यहाँ पर एस से एस कट रहा है और एम से एम भी कट गया और टी से टी भी कट गया, फिर यू, यू से you cut गया और ए भी है और ई भी है, चलिए कट गया। फिर एम, दूसरे एम से एम कट गया, एस कट गया, ए भी कट गया, फिर दो एम है तो दोनों एम भी कट गए, फिर टी ई आर तो टी ई आर तो टी ई आर और एस भी है, फिर आई, आई देखिए यहां पर है और आई ऊपर वाले में नहीं है, और ई आर। आपने देखा कि आपने देखा कि ए बी ए सी और डी ये जो तीन ऑप्शन थे इसमें आपने देखा कि सभी के सभी लेटर्स कट रहे हैं ऊपर वाले से। अगर हम मैच कर रहे हैं, अगर हम ऊपर वाले से मैच कर रहे हैं तो आपने देखा कि सभी में लेटर कट रहे हैं, लेकिन सबमिट, सबमिट में आप देखिए कि आई जो लेटर है वो कट नहीं रहा। और आपने देखा कि नहीं बनाया जा सकता का मतलब होता है नहीं काटा जा सकता, और आपने देखा कि सबमिट के पूरे लेटर्स हम कट नहीं कर पा रहे हैं ऊपर वाले के लेटर से कटिंग करके। तो आपने देखा होगा कि पहले हम लोग एक गेम खेला करते थे, हर आदमी एक से दस तक नंबर लिख लेता था और हर आदमी अपना नंबर अपनी पर्ची पर लिख लेता था और अगला बोलता था तो काटते जाते थे, जिसका जिसका नंबर कटता जाता था वो बाहर हो जाता था और जिसका नंबर लास्ट में बच जाता था वो फंस जाता था। तो वही सेम चीज है कि यहाँ पर आपको गलत समझनी है कि अगर नहीं काटा जा सकता तो सबमिट फंस गया, क्योंकि सबमिट का आई नहीं काटा गया और बाकी सभी के सभी लेटर्स काटे जा रहे हैं, तो नो डाउट आंसर सबमिट बिल्कुल सही होगा। उम्मीद है कि यहां तक समझ में आया होगा सेवन टाइप।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन इसी का। तो देखिए अनस्टॉबिलिटी आया है, अब यहां पर भी हमको समझना है, सेलेक्ट the correct options. तो यहां पर भी देखिए words, select the words which can not be formatting, यानी कि नहीं काटा जा सकता। अब देखिए नहीं बनाया जा सकता मतलब नहीं काटा जा सकता। तो देखिए कौन कौन सा है, तो देखिए P P H H U सारे कट रहे हैं, फिर आई ओ ओ एन कट रहा है, ठीक है, फिर टी और टी के बाद एस एस एस, ठीक है, फिर ए टी पी टी, ठीक है, फिर आपने देखा कि हमारे पास बी बी कट रहा है, आई कट रहा, आई कट रहा और ए भी कट रहा, फिर एल एल कट रहा, एल कट रहा, फिर टी और बी, और फिर आपने देखा एल ई ए एल और ई ई, सारे लेटर्स कट रहे हैं। अब देखिए अगर हम सारे काट रहे हैं तो हमारे पास निश्चित रूप से कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रहा है। तो आपने देखा कि अगर हम पहले वाले में देखें तो पी आई टी आई, तो देखिए पी आई और टी आई, तो आपने देखा कि आई केवल हमारे पास एक बार है और यहाँ पर क्वेश्चंस में हमारे पास आई कितनी बार है, दो बार है, और बाकी सब में आई एक बार है। तो आपने देखा कि यहाँ पर तो है ही नहीं, तो ये दोनों वाले तो नहीं कट रहे, लेकिन यहाँ वाला ये कटेगा नहीं, क्योंकि आई हम केवल एक ही काट पाएंगे, दूसरा आई हम लोग नहीं काट पाएंगे। और अगर हम लोग नॉर्मल देख रहे थे तो आई आई कट रहा था, तो ध्यान रखिएगा यहां पर आपने देखिए एक ही आई है और यहां भी हमारे पास दो आई हैं, तो हम एक आई से एक आई काट पाएंगे, दूसरे आई को नहीं काट पाएंगे, इसलिए हमारे पास ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब आप देखिए यहां पर भी वही कह रहा है can not be forwarding format, तो यानी कि नहीं बनाया जा सकता है, मतलब नहीं काटा जा सकता है। अब यहां पर भी कह रहा है नहीं बनाया जा सकता है मतलब नहीं काटा जा सकता है, तो N U R S E, N और are you देखिए नहीं है, तो यू नहीं काट पाएंगे हम लोग। सून में देखिए S double O N cut जाएगा, मेंट में M E N T, M E N T, और फिर रेंस में R A I N S सब कट जाएगा, लेकिन नर्स में आप देख रहे हैं यू नहीं काट पाएंगे। क्या हम N U R S E में यू नहीं काट पाएंगे? क्योंकि ऊपर वाले वर्ड्स में कहीं भी यू नहीं दिया गया, और नहीं बनाया जा सकता का मतलब एक ही होता है, नहीं काटा जा सकता। तो नो डाउट यहां पर जो ऑप्शंस होगा वो ऑप्शंस ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, टाइप सेवन का ही।
टाइप सेवन में से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, तो क्या लिखा है, from the given alternative words select the words which can be format. आप देखिए यहां पर लिखा can be format, यानी कि यहां पर कौन सा पूछ रहा है, बनाया जा सकता है, दिए गए शब्दों का वर्णों का प्रयोग करके बनाया जा सकता है। अब बनाया जा सकता है का मतलब होता है काटा जा सकता है, काटा जा सकता है। अब आप देख रहे होंगे कि चार में से तीन वर्ड्स ऐसे होंगे जो नहीं कट रहे होंगे, लेकिन एक वर्ड्स होगा जो पूरी तरीके से कट रहा होगा। तो देखिए एम ए डबल ए है, तो अब जब डबल है तो देखिए यहाँ डबल नहीं है, तो पहला ऑप्शन कट गया। सी ओ एम एम एल, आप देख रहे हैं ऊपर वाले में एल भी नहीं है, तो ये भी गड़बड़ हो गया। अब देखिए M O M E N T, तो मूवमेंट्स ये कट रहा है। फिर conduct C O N T R A C T, तो देखिए ए ए सी टी, तो दो बार सी आ गया यहाँ पर, तो देखिए दो बार सी, एक ही सी कट पाएगा, तो ये भी गड़बड़ हो गया। तो नो डाउट ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, क्योंकि यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन सा वर्ड्स बनाया जा सकता है, और कौन सा वर्ड्स बनाया जा सकता है का मतलब होता है कौन सा शब्द काटा जा सकता है, और कौन सा शब्द काटा जा सकता है पूछा जा रहा है, तो निश्चित रूप से जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी, बिल्कुल सही आंसर होगा। उम्मीद है कि यहां तक सबको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। अब देखिए टाइप एट आ गया है। देखिए arrange the given words in sequence in which they occur in a dictionary. तो यहां पर हमारे पास जो वर्ड्स हैं वो डिक्शनरी ऑर्डर्स में अरेंज करने हैं। कौन से ऑर्डर्स में? डिक्शनरी। तो डिक्शनरी ऑर्डर का कॉन्सेप्ट मैंने बहुत बार बताया आप लोगों को क्लास में भी, और जब अभी हम लोग इसके पहले जो सी एच एस एल का वो करा रहे थे उसमें लगभग सभी में हमने कहीं ना कहीं सी एच एस एल के, के उसमें आपने देखा कि कहीं ना कहीं हम हर बार आपको सी एच एस एल का जो प्रैक्टिस सेट करा रहे थे उसमें दो से तीन क्वेश्चन हमने डिक्शनरी ऑर्डर के कराई। तो यहाँ पर भी मैं वही डिक्शनरी सिखाना चाहता हूँ। तो आपको यहाँ पर कभी भी डिक्शनरी ऑर्डर्स में आए तो हमें याद रखना है कि फर्स्ट लेटर, सेकंड लेटर और थर्ड लेटर सबको चेक करना है। तो अभी हम जो डिक्शनरी ऑर्डर पूछ रहा है तो देखिए एस सब में कॉमन है, अब you are है, यू एम है, तो you are हमारे पास सबसे लास्ट में चला जाएगा, यानी कि छठवां, यानी कि लास्ट में हमारे पास चौथी पोजीशन में जो वर्ड्स है वही होगा। तो नो डाउट डी ऑप्शन से बिल्कुल करेक्ट है। अब अगर अब हम देखें तो छठवां वाला हमारे पास पांचवी पोजीशन पर पहुंच जाएगा। अब ओ पहले आते हैं तो O O O L L L और एल के बाद एम, एम हमारे पास चौथी पोजीशन में पहुंच गया। अब लेकिन एल वाले हैं, एल के बाद आई है तो आई पहली पोजीशन पर आ गया, एल के बाद यू है तो दूसरी पोजीशन पर आ गया, एल के बाद वी है तो तीसरी पोजीशन पर आ गया। तो नो डाउट सबसे पहले हमारे पास अगर आएगा तो वो आएगा फाइव नंबर, फाइव नंबर आएगा। उसके बाद से फाइव नंबर के बाद दूसरी पोजीशन पर वन नंबर आएगा, वन नंबर के बाद तीसरी पोजीशन पर दूसरा नंबर आएगा, फिर चौथी पोजीशन पर सर तीसरा नंबर आएगा, फिर आ, और और फिर पांचवी पोजीशन पर हमारे पास छठवां नंबर आएगा और आ, लास्ट पोजीशन पर हमारे पास चौथा नंबर आएगा। तो हमारे पास देखिए पांच एक दो तीन, पांच एक दो तीन छह चार, तो नो डाउट डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पर जो डिक्शनरी ऑर्डर का आंसर होगा वो डी होगा, जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहाँ तक समझ में आया होगा सबको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो बहुत बढ़िया, अब देखिए यहाँ पर टाइप एट है, arrange the given words in the sequence in which they are occur in a dictionary. तो अभी हमारे पास यहाँ पर डिक्शनरी ऑर्डर में फिर से देखना है, तो पी ए सबसे पहला तीसरा होगा, तो ये दो ऑप्शंस कट गए। अब उसके बाद से फिर तीसरे के बाद पांचवा या चौथा ए, और ए के बाद पी ई, तो पी पी ए के बाद पी ई होना चाहिए, तो पांचवा होना चाहिए, तो तीसरे के बाद पांचवा होगा, तो सी ऑप्शन भी क्या हो गया सर, एलिमिनेट हो गया। तो आपने देखा कि हमारे पास कौन सा आ गया सर, बी ऑप्शन आ गया। तो सबसे पहले पी ए लगेगा तो पहली पोजीशन पर, फिर पी ई लगेगा दूसरी पोजीशन पर, फिर पी ओ एस है और पी ओ है तो ये लगेगा हमारे पास तीसरी पोजीशन पर, पी आर ए है तो ये लगेगा चौथी पोजीशन पर, पी आर ओ है तो ये लगेगा पांचवी पोजीशन पर। तो पहली पोजीशन पर हमारे पास तीन नंबर आएगा, फिर दूसरी पोजीशन पर हमारे पास पांच नंबर आएगा, फिर उसके बाद से तीसरी पोजीशन पर हमारे पास चार नंबर आएगा, फिर चौथी पोजीशन पर एक नंबर आएगा और पांचवी पोजीशन पर दो नंबर आएगा। यानी कि तीन पांच चार, तीन चार, तीन पांच चार और एक दो, तो नो डाउट ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहां पर ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहां तक बहुत अच्छे से आपको समझ में आया होगा। तो ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ये इस तरीके से डिक्शनरी ऑर्डर लगाते हैं, जो लेटर पहले छोटा है उसे पहले लगाएंगे, जो लेटर बड़ा है उसे बाद में लगाएंगे। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। टाइप एट के बाद टाइप नाइन में, टाइप एट का सेकंड क्वेश्चन देख, थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। तो arrange the given words as a dictionary and tick the one that come thirds. तो कम थर्ड्स की बात की गई है यहाँ पर। अब हमको कम थर्ड्स की बात की गई है तो थर्ड्स चुनना है, कुछ नहीं करना। Select the correct option from below. तो थर्ड्स चुनना है तो देखिए सी ए आर तक और बी तक सब में कॉमन है, फिर ओ, ये तो हो गया चौथी पोजीशन पर और हमको चाहिए थर्ड पोजीशन पर। तो देखिए ओ के बाद एन है, ओ के बाद एच है, ओ के बाद एल है, तो एच वाला पहली पोजीशन पर आ गया और ओ के बाद एल वाला दूसरी पोजीशन पर आ गया और ओ के बाद एन वाला तीसरी पोजीशन पर आ गया और नो डाउट ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहाँ पर अगर थर्ड पोजीशन की बात करेंगे तो नो डाउट ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो बिल्कुल संदीप कुर्दीविया, Radhe Radhe sir, very very good, good evening, Radhe Radhe. तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए टाइप एट का ही हमारे पास है, तो क्या कह रहा है, मिडिल में चाहिए हमको। अब देखिए यहाँ पर मिडिल चाहिए, तो ये तो पक्का हो गया हमारे पास, ये बी का है तो ये पांचवी पोजीशन पर होगा और हमको मिडिल चाहिए तो तीसरी पोजीशन चाहिए, चाहे वो चौथे के पहले वाला देखें चाहे बाद में देखें। तो ये ए पी है तो ये हमारे पास चौथी पोजीशन पर आ गया। अब यहाँ पर हमको तीनों को चेक करना है। अब इसमें से देखिए ए जी पहली पोजीशन पर, पी दूसरी पोजीशन पर और डी तीसरी पोजीशन पर हो जाएगा। तो नो डाउट ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो उम्मीद है कि यहां तक बहुत अच्छे से आपको समझ में आया होगा। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहां पर टाइप एट का जो डी क्वेश्चन का आंसर होगा वो बिल्कुल सही होगा, क्योंकि हमको चाहिए मिडिल और मिडिल का मतलब होता है तीसरा नंबर, तो चौथा, पांचवा, पहला, दूसरा, निश्चित रूप से तीसरा बिल्कुल मिडिल में होगा, जो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहां तक बहुत अच्छे से आप लोगों को समझ में आया होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि कौन सा है। अब देखिए यहां पर भी बोल रहा है in each of the following question five words are given, which of them will come in the middle if all of the arrange in alphabetical order. तो फिर वही मिडिल और फिर वही तीसरा नंबर चाहिए हमको। तो देखिए यहां तक एम तक अगर हम ध्यान से समझें तो एम तक सब में कॉमन है। अब अगर हमारे पास एम तक कॉमन है तो पहली पोजीशन पर तो ए आ गया, दूसरी पोजीशन पर बी आ गया, तीसरी पोजीशन पर हमारे पास आई आ गया और हमको तीसरी ही पोजीशन निकालनी है तो नो डाउट डी ऑप्शन से बिल्कुल सही होगा। तो यहाँ पर डी बिल्कुल सही होगा। तो पहली पोजीशन पर ए आ गया क्योंकि एम तक सब में कॉमन था, फिर बी आएगा और बी के बाद फिर आई आएगा, फिर चौथी पोजीशन पर ओ और पांचवी पोजीशन पर पी आएगा। तो no doubt Nitin Kumar, Radhe Radhe sir जी, बिल्कुल बिल्कुल राधे राधे। तो यहां पर ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहां तक सबको क्लियर हुआ होगा। तो नेक्स्ट देखते हैं। अब यहां पर लिखा है I cream, you cream, B all cream for ice cream. तो अभी अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पर हमारे पास I cream, you cream, B all cream for ice cream, तो हमें यहां पर चाहिए। तो हमारे पास कैसे इसे अरेंज करना है, तो हमसे बोल रहा है which will be the come from the six place. हमको कौन से प्लेस में चाहिए सर? सिक्स प्लेस में चाहिए। कौन से प्लेस में चाहिए सर? सिक्स प्लेस में। तो सिक्स प्लेस में अगर हम देखें तो सबसे पहले हमारे पास ऑल आएगा, ऑल के बाद क्रीम, कोई भी क्रीम ले लें, दूसरी क्रीम, तीसरा क्रीम, चौथा क्रीम और पांचवा क्रीम। फिर छठवें नंबर पर हमारे पास आएगा फॉर, और फॉर आएगा तो नो डाउट ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो आपने देखा कि यहाँ पर हमारे पास पहले ऑल आएगा, ऑल के बाद हमारे पास जितने भी थे उसमें क्रीम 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 के चारों थे तो चारों क्रीम है, कोई भी पहले क्रीम लिख लें कोई फर्क नहीं पड़ता, तो पांच लेटर तो यही हो गए। अब छठवां पूछ रहा है तो नो डाउट फॉर हमारे पास करेक्ट आंसर है, एफ ओ आर फॉर हमारे पास करेक्ट आंसर है, तो ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट टाइप की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट टाइप कौन सा है। अब देखिए लिखा है number of letter skipped in between adjacent letter in the series two. तो अगर आपने देखा कि हमारे पास कभी भी स्किप्ड की बात आती है, टाइप नाइन में अगर हम समझें तो स्किप्ड की बात आ रही है। स्किप्ड का मतलब होता है बीच में छोड़े गए अक्षरों की संख्या, यही तो बोलता है। चलिए बहुत बढ़िया। अब स्किप्ड की बात की गई है तो number of letter skipped in between adjacent two series in is two. तो कभी भी स्किप्ड यानी कि छोड़ने की बात की जाती है, तो अगर दो लेटर स्किप्ड करने हैं, मान लीजिए मैंने ए लिखा, बी लिखा, सी लिखा और डी लिखा, कितने लेटर स्किप्ड कर रहा हूं? दो, और इसकी कितनी वैल्यू है? एक, और इसकी कितनी वैल्यू है? फोर, तो मुझे यहाँ कितना ऐड करना होगा? थ्री। तो आपको एक गणित समझनी है, अगर दो स्किप्ड करने हैं, कितने स्किप्ड करने हैं सर? दो। अगर आपको टू लेटर स्किप्ड करने हैं तो प्लस थ्री करना होगा, अगर एक लेटर स्किप्ड करना है तो प्लस टू करना होगा, अगर हमें तीन लेटर स्किप्ड करने हैं तो प्लस फोर करना होगा। तो हमें जितने भी लेटर स्किप्ड करने होते हैं उससे हमेशा एक लेटर बढ़ाकर हमें उसे क्या करना होता है, चेक करना होता है। एक लेटर बढ़ाकर चेक करना होता है। अगर हमारे पास दो लेटर स्किप्ड करने हैं तो प्लस तीन चेक करेंगे, और अगर तीन लेटर चेक स्किप्ड करने हैं तो प्लस चार करेंगे। तो अभी अगर हम यहाँ पर देखें तो अगर लेटर्स को नंबर्स में देखें तो तेरह तीन सोलह, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस तीन बाईस, बाईस तीन पच्चीस, पच्चीस और तीन अट्ठाईस, तो दो हो गया, दो और तीन पांच, तो नो डाउट ऑप्शन ए ही मुझे सही लग रहा है। अब आगे अगर हम देखें तो सत्रह तीन बीस होना चाहिए जबकि उन्नीस है, उन्नीस तीन बाईस और बाईस तीन पच्चीस होना चाहिए, गड़बड़ हो गया। छब्बीस में तीन ठीक है, तीन और तीन फिर छह होना चाहिए, तो ये भी गड़बड़ हो गया। तो नो डाउट यहां पर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, क्योंकि यहां पर सब में हर एक लेटर्स में क्या किया गया है, प्लस थ्री। देखिए तेरह, सोलह, उन्नीस, बाईस, पच्चीस, दो और पांच, तो आप सब में देखिए यहां पर क्या किया गया है, प्लस थ्री थ्री, अगर प्लस थ्री दिया गया है तो सब में लेटर्स की जो संख्या जोड़ी गई है वो कितनी है, दो दो स्किप्ड की गई है। कितनी कितने स्किप्ड की गई है, दो दो। तो जब दो स्किप्ड की गई है तो निश्चित रूप से यहाँ पर आपको समझना है इस दो लेटर स्किप्ड हुए हैं, जितने स्किप्ड होंगे उसमें से हमेशा प्लस वन आपको ऐड करना होता है। अगर दो स्किप्ड हो रहे हैं तो प्लस तीन तीन चेक करिए, और अगर तीन स्किप्ड हो रहे हैं तो प्लस चार चेक चेक कीजिए, अगर एक स्किप्ड हो रहा है तो प्लस दो दो चेक करते हैं। उम्मीद है कि यहाँ तक सबको समझ में आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट वाला देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the group of letter should not be contain more than two vowels. तो अभी आप देखिए बहुत आसान है कि more than two vowels, not not contain more than two vowels, यानी कि दो से अधिक वॉवेल ना हो। तो आपको ये तो देख कर ही चेक कर लोगे, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। Select the correct option from below. तो देखिए ई आ है, ओ है, ए है, आई है, यू है, तो यहाँ तो मोर देन टू वॉवेल्स हैं, यहाँ ई है, ओ है, ए है, यहाँ भी मोर देन टू वॉवेल्स हैं, आई ई ए, यहाँ भी मोर देन टू वॉवेल्स हैं, और वो कह रहा है मोर देन टू ना हो, तो हमारे पास केवल एक ही ऑप्शन है ए, जिसमें हमारे पास दो अक्षरों के समूह में दो से अधिक स्वर नहीं होने चाहिए। तो आपने देखा कि सब में तीन तीन स्वर हैं, लेकिन यहां पर जो था वो ऑप्शन ए, उसमें केवल और केवल दो वॉवेल्स हैं। कितने वॉवेल्स हैं? दो। केवल और केवल कितने वॉवेल्स हैं? दो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए लिखा number of letter skipped between the adjacent letter in the series equal. तो अभी हमारे पास कैसे होने चाहिए? इक्वल। तो यानी कि जो टोटल है वो इक्वल आना चाहिए। तो देखिए आठ आठ के बाद अगर हम ध्यान से समझें तो इक्वल आना चाहिए, तो एट के बाद थ्री, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, चौदह तीन सत्रह होना चाहिए, गड़बड़ हो गया। अठारह, अठारह चार बाईस, बाईस चार छब्बीस, छब्बीस चार, फिर डी गलत हो गया, दो हो गया, फिर अठारह चार बाईस, बाईस चार छब्बीस, छब्बीस चार, फिर आठ और आठ चार बारह। नो डाउट सी ऑप्शन सही है, सी ऑप्शन सही है। यहां पर हर बार जो लेटर्स हैं वो इक्वल डिस्टर्ब किए गए हैं, यानी कि प्लस चार चार किया जा रहा है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल गलत है। अब उन, यहाँ पर चेक करेंगे उन्नीस और तीन इक्कीस, उन्नीस दो इक्कीस, इक्कीस और दो गड़बड़ हो गया डी भी। तो आपने देखा यहाँ पर सी ऑप्शन है और सब में क्या किया जा रहा है, प्लस फोर फोर किया जा रहा है, तो सब में सी ऑप्शन है और क्या किया जा रहा है, प्लस फोर फोर किया जा रहा है। तो ये बात आपको अच्छे से समझनी होगी। तो यहां पर क्या किया गया है, प्लस फोर किया गया है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपको। Next, number of letter skipped between the adjacent letter in the series are multiple of three. तो थ्री का मल्टीपल का मतलब क्या है, तो थ्री का मल्टीपल है तो तीन हो सकता है, थ्री के मल्टीपल की बात करें तो अगर हम तीन कर सकते हैं, छह कर सकते हैं, नौ कर सकते हैं, तो तीन अगर होगा तो यहाँ पर बारह भी हो सकता है, तो प्लस चार, प्लस सात और प्लस दस होना चाहिए, तब तो आपके पास ठीक है, थ्री के मल्टीपल में स्किप्ड होंगे। तो अभी अगर हम देखें तो एक ए, ए में से चार जोड़ दिया तो पांच, पांच में से, से कितना जोड़ सकते हैं, सात पांच बारह, और बारह में से फिर अगर हमने देखा तो कितना हो गया, बारह चार सोलह, और सोलह में से अगर हम देखें तो छब्बीस, तो नो डाउट बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो ए से ई के बीच में अगर हम देखें तो पहले प्लस फोर किया गया है, फिर प्लस सेवन किया गया है, और फिर आपने देखा कि प्लस फिर फोर किया गया और फिर प्लस टेन किया गया। तो यहां पर जो लेटर छोड़े गए हैं वो तीन के मल्टीपल पर भी लीप किए गए हैं। कितने के मल्टीपल पर किए गए हैं सर? तीन के मल्टीपल पर। तो नो डाउट ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहां पर ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है कि यहां तक सबको क्लियर हुआ होगा। फिर number of letter skipped between adjacent letter in the series in the order two, five, seven और टेन। तो पहले टू जोड़ा जाएगा तो टू स्किप्ड किए गए हैं, तो टू का मतलब यहां पर क्या होगा सर, ध्यान से समझिए, plus three, plus six, plus eight और प्लस इलेवन किया जाए तो आसानी से आ जाएगा। Number of letter skipped between the adjacent two, five, seven और टेन। तो देखिए पहले तीन करेंगे तो तीन और तीन छह होना चाहिए, गड़बड़ हो गया। फिर छह और छह और तीन नौ होना चाहिए तो गड़बड़ हो गया। फिर अठारह, सत्रह तीन बीस, बीस छह छब्बीस, छब्बीस आठ अट्ठा आठ और आठ में से ग्यारह उन्नीस, तो नो डाउट ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो यहां पर ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं, number of letter skipped between adjacent letter in the series increasing order. तो हमेशा बढ़ते हुए का देखना है। तो देखिए तीन, अब अगर हम यहां पर समझेंगे तो तीन से यहां पर कितना हो गया, बहुत बढ़ रहा है, ओ, फिर ओ यू बी के बढ़ता हुआ है, एच के बाद L P T X N, तो सब बढ़ते हुए ही हैं। तो अगर हम देखें तो तीन में अगर अब हम बात करेंगे तो बढ़ते हुए क्रम में होना चाहिए, तो तीन से बारह आ गया तो नौ आ गया, और नौ के बाद अगर हम देखें तो पहले प्लस नौ कर रहा है और फिर प्लस कुछ और कर रहा है, गड़बड़ा गया मामला। तो अभी हमने आठ चार बारह और आठ के बाद पहले प्लस चार कर रहा है, फिर बारह प्लस चार कर रहा है, गड़बड़ा गया मामला। फिर तीन में देखिए पांच प्लस पांच, फिर प्लस अब कितना होना चाहिए, छह होना चाहिए, आठ छह चौदह, तो फिर प्लस पांच, तो ये भी गड़बड़ा गया, तो डी बिल्कुल सही हो गया। तो यहाँ पर जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल सही होगा क्योंकि सब में गड़बड़ा रहा है। तो देखिए तीन और दो पाँच, पाँच तीन आठ, आठ चार बारह, बारह पाँच सत्रह, सत्रह छः तेईस। तो नो डाउट यहाँ पर आपने देखा कि पहले प्लस दो कर रहा है, फिर प्लस तीन कर रहा है, फिर प्लस चार कर रहा है, फिर प्लस पाँच और फिर प्लस छः कर रहा है। तो यहाँ पर ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। उम्मीद है कि यहाँ तक सबको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आज का क्वेश्चन लास्ट है, टाइप टेन के बारे में बात करेंगे और टाइप टेन आज का अंतिम क्वेश्चन है और यहीं से हम लोग शुरू करेंगे कि क्या होगा। तो निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए शब्दों को सार्थक क्रम में व्यवस्थित करें, जैसे पत्तियां, शाखा, फूल, पेड़ और फल। तो सबसे पहले आपको भी पता है कि हमारे पास क्या होगा, पेड़ होगा। सबसे पहले अगर कोई चीज होती है तो हमारे पास क्या होते हैं सर, ट्री। ट्री होगा तो ट्री में ही सारी कुछ होगी। तो ट्री में सबसे पहले क्या होंगी, ब्रांचेज होंगी। ब्रांचेस के बाद क्या होगा, लीव होगा। तो चार के बाद क्या होना चाहिए, पेड़, पेड़ के बाद शाखा, तो चार के बाद दो होना चाहिए और दो के बाद पत्तियां होंगी, तो पत्तियां ही होंगी, तो बिल्कुल नो डाउट। और पत्तियों के बाद आपने देखा कि हमारे पास पत्तियों के बाद क्या होते हैं, फूल, और फूल के बाद ही हमारे पास क्या आते हैं, फ्रूट आते हैं। तो उम्मीद है कि ये तो एक लॉजिकल ऑर्डर है। आप लोगों ने देखा होगा केबीसी में भी ऐसे क्वेश्चंस आते रहते थे और ये आज आपका अंतिम क्वेश्चन है और वर्ड फॉर्मेशन का ये आपका अंतिम क्वेश्चन है और ये आपके लिए एच डब्ल्यू है। तो अगर आपको पता है इसका आंसर तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताएंगे। तो उम्मीद है कि यहाँ तक आपको क्लास बहुत अच्छे से समझ में आई होगी और अगर आपको ये क्लास बहुत अच्छे से समझ में आ रही है तो अगली क्लास में हम लोग मिसलेनियस सीरीज लेकर आएंगे। तब तक के लिए हम फिर मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। तब तक के लिए थैंक यू क्लास। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को लाइक करें, आए शेयर करें और अपने चैनल को सब्सक्राइब करें। और मुझे अगर आप पसंद कर रहे हैं और आप मेरे साथ जुड़े रहना चाहते हैं तो एवरी डे इवनिंग 7:15 पर मैं आपको मिलूंगा इसी चैनल पर रोज आपके लिए आपके नए नए कॉन्सेप्ट के साथ। तो बिल्कुल धन्यवाद, थैंक यू क्लास। फिर मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद अभिषेक सर के साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल एग्जाम फोरम में। तो थैंक यू क्लास।